हेलो एवरीवन, आज की क्लास में देखेंगे इलेक्ट्रिकल कंडक्टिंग Materials। ठीक है, इसमें इलेक्ट्रिकल कंडक्टिंग Materials में दो तरह के Materials होंगे। फर्स्ट जिसमें लो रेसिस्टिविटी या इसको कह सकते हैं हाई कंडक्टिविटी जिसमें हो ऐसा material. And second type of material जो होगा इसमें हाई रेसिस्टिविटी या low conductivity types of material. Okay, दोनों का अपना अपना रिक्वायरमेंट्स है। कैसे? जहां पे एज ए कंडक्टर इस फॉर्म में यूज करना है कि यहाँ पे कंडक्टिविटी ज़्यादा हो तो उस कंडीशन में यहाँ पे लो रेसिस्टिविटी मटेरियल यूज करते हैं। जैसे कि किसी मशीन के वाइंडिंग में, winding of machine, of machine, machine यानी कि जैसे transformer, DC machine, AC machine में इंडक्शन, एसी में आ जाएगा दो टाइप, इंडक्शन एंड सिंक्रोनस। तो किसी मशीन में अगर वाइंडिंग जो करेंगे तो उस वाइंडिंग ऑफ मटेरियल, वाइंडिंग में जो मटेरियल यूज करेंगे उसका रेसिस्टिविटी बहुत ही कम होगा, क्योंकि हम चाहते हैं कि copper loss, I square R loss जो वाइंडिंग में हो वो लो होना चाहिए। ओके, दूसरी बात कि और कहाँ इसको यूज कर सकते हैं, अगर हमें यूज करना है ट्रांसमिशन लाइन में, तो जो ट्रांसमिशन एंड डिस्ट्रीब्यूशन लाइन जो होता है, ओके, ट्रांसमिशन लाइन इसका मतलब क्या है कि जो जनरेटर से डिस्ट्रीब्यूशन के बीच में जो लाइन रहेगा, ठीक है, जनरेटर और डिस्ट्रीब्यूशन के बीच में जो लाइन रहेगा उसको बोलेंगे ट्रांसमिशन लाइन। ये मतलब जैसे 500 किलोमीटर, 1000 किलोमीटर दूर तक भी हो सकता है। जनरेटर कहीं और, मान के चले जनरेशन यहाँ पे कोटा में हो रहा है और यहाँ पे डिस्ट्रीब्यूशन यहाँ पे अलवर में हो रहा है, तो इस फॉर्म में दोनों को जो कनेक्ट करेगा ट्रांसमिशन लाइन, तो उसमें बहुत लॉन्ग डिस्टेंस के लिए है, लॉन्ग डिस्टेंस के लिए, तो इसमें भी हम चाहेंगे कि कम से कम लॉसेज हो, आई स्क्वायर आर लॉस यानी कि कॉपर लॉस यहाँ पे कम से कम हो। तो क्योंकि हम चाहते हैं कि जो यहाँ से पावर डिलीवर हो वो ऑलमोस्ट मैक्सिमम पावर यहाँ पे डिस्ट्रीब्यूशन और डिस्ट्रीब्यूशन से यहाँ पे कंज्यूमर के पास आ जाए। तो इस तरह के वाइंडिंग जहाँ पे करना है या इस तरह से केबल जहाँ पे बिछाना है, उस कंडीशन में यहाँ पे हम यूज करेंगे लो रेसिस्टिविटी या, या high conductivity types of material. Okay, अब इसमें कौन-कौन से एग्जाम्पल आएंगे, तो एग्जाम्पल जैसे किस मटेरियल से बन सकते हैं, तो एग्जाम्पल इसका सबसे best conductor silver, next copper, उसके बाद एल्युमिनियम, ठीक है, सबसे बेस्ट एक कंडक्टर है सिल्वर, लेकिन ये बहुत ज़्यादा कॉस्ट नहीं है। कॉपर भी अच्छा कंडक्टर है लेकिन ये भी कॉस्टली है। एल्युमिनियम लो कंडक्टिविटी, कंडक्ट मतलब थोड़ा सा कंडक्टिविटी सा कम है पर ये चीपर कॉस्ट में। ओके, सबका अपना प्रॉपर्टीज है, इस प्रॉपर्टीज को और डिटेल में देखेंगे जब सब्जेक्ट के अंदर में उस यूनिट में आएंगे इलेक्ट्रिकल कंडक्टिंग Materials में, तो वहाँ पे और डिटेल में देखेंगे। अभी ये इंट्रोडक्शन है। ओके, साथ में गोल्ड भी कहीं यूज होता है, जैसे कि मोबाइल फ़ोन के अंदर या कुछ ऐसे चिप में जहाँ पे गोल्ड को भी कंडक्टर की तरह यूज करते हैं स्मॉल, तो उस कंडीशन में गोल्ड को भी यहाँ पे यूज में लेते हैं। ठीक है, नेक्स्ट जो टाइप है इसमें है कि हाई रेसिस्टिविटी या low conductivity type of material. तो इससे क्या, इस, इस तरह के कंडक्टर को कहाँ पे यूज करते हैं, ये भी कंडक्टर ही है, एक कंडक्ट कर रहा है, कंडक्टर यानी कि कंडक्ट कर रहा है, इंसुलेटर नहीं है, कंडक्टर है लेकिन इसका रेसिस्टिविटी इसमें हाई है। तो इसको यहाँ पे यूज करेंगे जहाँ पे हमें हीटिंग के फॉर्म में या लाइट के डेवलप के फॉर्म में हमें यूज करना है, तो वहाँ पे हम इसको यूज करेंगे। तो इसको यूज करते हैं in manufacturing फिलामेंट, मैन्युफैक्चरिंग फिलामेंट, जैसे कि बल्ब का फिलामेंट है या फिर हीटर का फिलामेंट है, है ना। फिलामेंट किसमें, जैसे कि बल्ब जो होता है, येलो कलर का जो बल्ब है, इसको बोलते हैं इनकैंडेसेंट लैम्प, तो यहाँ पे यूज कर सकते हैं। नेक्स्ट है हीटिंग मटेरियल। हीटिंग मटेरियल में कौन कौन सा आएगा, जैसे कि इलेक्ट्रिक हीटर, प्रेस यानी कह सकते हैं आयरन, ठीक है, स्पेस हीटर या रूम हीटर, स्पेस या इसको कह सकते हैं रूम हीटर। और दूसरे एग्जांपल जैसे गीजर, इस ढंग से फॉर्म में जहाँ पे इसको यूज में लेना है तो वहाँ पे क्या कर रहे हैं कि यहाँ पे कंडक्टर के फॉर्म में यहाँ पे करंट फ्लो होगा, लेकिन इसमें as a losses I square R losses के फॉर्म में हमें एनर्जी को कन्वर्ट करना है। और ये आई स्क्वायर are के फॉर्म में एनर्जी को कन्वर्ट होगा तो I square R into T यहाँ पे, मतलब यहाँ पे ये आई स्क्वायर आर पावर हो गया, यहाँ पे आई स्क्वायर टी एनर्जी हो गया, टाइम से अगर मल्टीप्लाई कर दिए तो, तो यहाँ पे एनर्जी जो होगा ये हीट एनर्जी के फॉर्म में होगा। और यही हीट एनर्जी अगर बल्ब में हो तो बल्ब में ये यहाँ पे लाइट एनर्जी के फॉर्म में आता है हीटिंग होने के बाद, और बाकी में यहाँ पे जैसे इलेक्ट्रिक हीटर है या प्रेस है या रूम हीटर है, यहाँ पे हीट एनर्जी के फॉर्म में यहाँ पे जाता है। तो उसमें हम हाई कंडक्टिविटी नहीं चाहिए, क्योंकि हम चाहते हैं कि वहीं पे एनर्जी डिसिपेट हो और इसको हीट एनर्जी के फॉर्म में कन्वर्ट कर। जबकि इसमें क्या चाहते हैं कि जिस मीडियम से, जिस मटेरियल से यहाँ पे करंट जा रहा है वहाँ पे हीट, वहाँ पे एनर्जी लॉस ना हो, ये इंड यूजर के पास जाए। या फिर मशीन की बात करें तो मशीन में चाहते हैं कि वाइंडिंग में लॉस ना हो, यहाँ पे मैकेनिकल एनर्जी में ट्रांसफर हो। तो यहाँ पे वाइंडिंग में जब लॉस नहीं चाहते हैं तो इस टाइम में हम ऐसा मटेरियल यूज करेंगे जिसका लो रेसिस्टिविटी हो, और जहाँ वाइंडिंग में लॉसेस चाहते हैं जब फॉर्म ऑफ हीट, तो वहाँ पे high resistivity type of material को यूज में लेते हैं। ओके, इसका एग्जाम्पल बल्ब में टंगस्टन यूज करते हैं। नेक्स्ट आएगा carbon. Next type of material जो है जिसको यूज में लेते हैं निक्रोम।
Next type of material है मैंगनीन। ये चारों टाइप ऑफ मटेरियल को जनरली हम high resistivity type of conductor में यूज में लेते हैं, ठीक है। तो कंडक्टर का यहाँ पे एप्लीकेशन कहाँ कहाँ हम ले सकते हैं। अगर कंडक्टर की बात करें, हम बात कर रहे हैं कंडक्टिंग मटेरियल का, तो इसका एप्लीकेशन कहाँ लेंगे इसको स्टडी करते हैं। तो क्लासिफिकेशन हेडिंग आ जाएगा, sub heading classification of material based on area of application, based on area of application, मतलब कहाँ कहाँ इसको यूज में लेते हैं तो उसके अनुसार हम यहाँ पे क्लासिफाई करेंगे मटेरियल्स को। ओके, तो इसमें फर्स्ट यहाँ पे है जो हमने यही बात किया कि कंडक्टर कहाँ पे यूज करेंगे, एज ए कॉइल के फॉर्म में मशीन में। तो फर्स्ट आ जाएगा conductors for coil in electrical machines. Next जो हमने अभी डिस्कस किया ये है हीटिंग एलिमेंट, हीटर के फॉर्म में, हीटिंग एलिमेंट के फॉर्म में, ठीक है। नेक्स्ट है लाइट के फॉर्म में, एज ए लाइट एनर्जी, तो लैंप का फिलामेंट जो अभी टंगस्टन हम यूज करते हैं इनकैंडेसेंट लैंप में, तो उसको हम यहाँ पे ले सकते हैं। नेक्स्ट एप्लीकेशन जो हमने डिस्कस किया कंडक्टर में, ये है ट्रांसमिशन लाइन। ओके, इसके अलावा बाई मेटल स्ट्रिप होता है जो स्विचेस को एज ए स्विच काम करता है फॉर कट ऑफ। एक एक लिमिट से ज़्यादा अगर हीटिंग होता है तो यहाँ पे बेंड हो जाता है। यही चीज़ यहाँ पे क्या हो जाएगा, इस ढंग से, इस ढंग से बेंड हो जाएगा।
दो अलग अलग मटेरियल से बना रहता है, बेंड हो जाता है। मान के चलो इससे कोई कनेक्शन है, यहाँ पे कोई चीज़ से कनेक्टेड है ऐसे, ठीक है। अब यहाँ पे जब कनेक्टेड है तो जब ये बेंड हो जाएगा तो क्या हो जाएगा, यहाँ पे कट ऑफ हो जाएगा। जैसे कि प्रेस में भी हम इसको यूज में ले सकते हैं, एक लिमिट से ज़्यादा जब हीटअप हो जाए तो यहाँ पे क्या हो जाएगा, यहाँ पे कट ऑफ हो जाएगा सप्लाई, क्योंकि टेम्परेचर जैसे ही राइज होगा इसका एज ए हीटिंग के फॉर्म में, तो ये क्या हो जाएगा, यहाँ पे बेंड हो जाता है। तो यहाँ पे दो अलग अलग मटेरियल यूज करेंगे, दोनों का यहाँ पे कंडक्टिविटी हीट ट्रांसफ़र दोनों का अलग रहेगा, तो टेम्परेचर कांस्टेंट दोनों का अलग, दोनों मटेरियल का रहेगा। इसके अनुसार बेंडिंग जो होगा दोनों का अलग होगा, तो इसके अनुसार यहाँ पे बेंड होता है। ओके, नेक्स्ट यहाँ पे है कॉन्टैक्ट मटेरियल। जैसे कि अगर हम यूज करते हैं स्विच को कट करने के लिए, घर में जैसे एमसीबी होता है तो इसको नहीं, यहाँ पे मेनली हम देखेंगे सर्किट ब्रेकर, जो लार्ज ट्रांसमिशन लाइन या जनरेटर साइड या ट्रांसफार्मर में रहता है सर्किट ब्रेकर, तो वहाँ पे अलग टाइप ऑफ मटेरियल होगा जो हाई अमाउंट ऑफ हीट को भी टॉलरेट करे और यहाँ पे कट ऑफ कट करने के लिए या फिर कनेक्ट करने के लिए यहाँ पे काम है। फॉल्ट जब डिटेक्ट हो तो रिले जो है ये ऑपरेट करके सर्किट ब्रेकर को ऑपरेट करेगा, यहाँ पे कट करेगा। जब यहाँ पे सर्किट ब्रेक होता है तो उस टाइम में बहुत huge amount of heat energy यहाँ पे बनता है, तो उसको हम यहाँ पे आ, उस हीट को यहाँ पे टॉलरेट करें तो उस ढंग के यहाँ पे मटेरियल होना चाहिए। तो डिटेल में जब देखेंगे कि मटेरियल का क्या-क्या कैरेक्टरिस्टिक है तो उसके अनुसार हम डिजाइन करते हैं कि किस मटेरियल से यहाँ पे बना है। ओके, फ्यूज, घर में जैसे फ्यूज है तो फ्यूज का अलग मटेरियल होना चाहिए, इसका अलग प्रॉपर्टी होगा कि ये फास्ट मेल्ट करे, एक टेम्प, एक करंट, एक लिमिट से ज़्यादा करंट फ्लो हो तो यहाँ पे आई स्क्वायर आर लॉसेज में I square R into T time heat जो होगा इसकी वजह से ये मेल्ट हो जाए और सर्किट को ब्रेक करे अगर एक लिमिट से ज़्यादा करंट फ्लो हो तो, है ना। तो डिवाइस को प्रोटेक्शन करने के लिए तो वहाँ भी हम यूज करते हैं। नेक्स्ट होगा इसमें brushes in machine. DC machine जब आप पढ़े होंगे तो इसमें आप, आपको पता होगा कि ब्रशेज का काम क्या है, कम्यूटेटर सेगमेंट से कैसे कनेक्ट होता है, कैसे यहाँ पे एक स्टेटर और रोटर के बीच में कैसे कनेक्ट करता है। तो इसका आप पढ़े हैं कि कार्बन या ग्रेफाइट मटेरियल से बना हुआ है या कहीं-कहीं कॉपर से ही बना होता है।
ग्रेफाइट कॉपर। तो इसका कैरेक्टरिस्टिक क्या होना चाहिए कि स्लिपरी ज़्यादा होना चाहिए, स्लिप आराम से स्लिप करे, यहाँ पे वियर एंड टीयर आउट नहीं हो और एक अच्छा कंडक्टर भी होना चाहिए। ठीक है, तो ये है टाइप्स ऑफ मटेरियल। तो आज के क्लास में अभी इतना ही देखते हैं, फिर नेक्स्ट क्लास में देखेंगे इसके आगे। Thank you.